मरवाही उप्चुनाओं में कॉंग्रेस प्रभारी और मंत्री जैसिंग अगरवाल ने इस वराज एक्स्प्रेस से खास बातचीत किया उन्होंने जनता कॉंग्रेस के दू विधायकों के कॉंग्रेस को समर्थन करने और बीजेपी नितामर अगरवाल के आरोपो पर क्या कु मरवाही उप्चुनाओं के लिए प्रचार थम गया है अब सबकी धड़कने तेज है कि तीन नवंबर को आखिर क्या होने वाला इस वक्त मेरे साथ है कॉंग्रेस के मरवाही उप्चुनाओं के प्रभारी मंत्री जैसिंग अगरवाल अगरवाल जी अब क्या संभावना द के वहां धनर जित करता है और कांवरेस्टार्य qa88 संप सी पर्चेट बोंचे जीते गाजपअ कंग्रेस ने जनतकर को अपने साथ लाने में काम्याब रही। अभी मरवाई में उस प्अटि का कोई इस्थित नहीं बचा है और जिन्होंने समर्थन दिया है उनका साथ यहां की जंता छोड़ चूकी है और जो दो विदायक अभी आये, जिनों अपना समर्थन दिया है, वो एक निसर्थ समर्थन है, कोई कांग्रेस में सामिल होना, नहीं होना, इन सब बातों के अभी कोई चर्चा नहीं है, वो अपनी इच्छा से समर्थन देने आये हैं, या क्यों आये हैं, वो आप भी उनकी बातों हो समझ गया होंगे कि चार विदायक हैं उसमें दो लोगों ने पास समर्थन की जो बात कही है उनके अध्यक्स ने जो गोशना की है इन दोनों विदायकों से चर्चा भी नहीं कि उन्हें तो आपस में चार विदायकों की पारटी चार में दो एक तरफ हैं आपस में पाजपा के जो चुनाव प्रभारी है वो यारोप लगा रहे है कि कॉंग्रेस जो है सत्ता में है तो धन्वल का प्रयोग हो रहा है बोगस वोटिंग करानी की त्यारी की जारी है। भूना मुस्किल है सि किसा सोटिंग कーसे होती है हमसरे वलाजिञी बता दे और उसको कैसे करने होँ चलो मैं उनके साथ चल डूँ मैं कहांचले रोकना है कहां से कहायार करना करके मैं उसके आपति लग करने के लिए तो जैसे अगरवाल यह मान कर चल रहे हैं कि कॉंग्रेस यहां पर मजबूत है और जनता कॉंग्रेस का कोई प्रभाव मरवाही में दिखाई निए देगा कॉंग्रेस यहां पर ज़रूर जिते विए कामरेमें रेखराम के साथ वैबो स्विपांडे स्वराज एक्सप्रेस मरवाही ने दिखाई नोट जनता कोई और